अब जैसे रिज़ल्ट आया, मतलब मेरा कॉन्फिडेंस यहाँ पे था, रिज़ल्ट आने के बाद एकदम नीचे। आसपास जो स्टूडेंट्स थे मुझको ट्रैफिक जैम बोल के चिढ़ाते थे। तो मेरा प्रिपरेशन अच्छा चल रहा था, मॉक टेस्ट में मेरे अराउंड 600 620 का एवरेज था। उसके बाद वो हो गया जिसको नहीं होना था। तो मुझे आज भी याद है कि मैं क्लास थ्री में था और अटेंडेंस के दौरान मेरा नाम बोला गया debankur Chakraborty. मेरा हाथ ऊपर था बट मेरे मुंह से कुछ निकल नहीं रहा था। तो मैं बोलना चाहता था प्रेजेंट मैम, बट मुंह से कुछ बाहर नहीं आ रहा था। ये मेरे लिए बहुत एम्बेरसिंग था। टीचर ने मुझको खड़ा किया, पूछा कि क्यों नहीं बोल रहे हो। मैं और ज़्यादा नर्वस हो गया, सेल्फ कॉन्फिडेंस एकदम मिट्टी में मिल गया। बहुत एम्बेरसिंग सिचुएशन था। आसपास जो स्टूडेंट्स थे मुझको ट्रैफिक जैम बोल के चिढ़ाते थे। तो ये एक प्रॉब्लम था जो मैं अपने इनिशियल डेज़ में फेस करता था। इसे stammering और हिंदी में हकलाना भी कहते हैं। एक बच्चा जो stammering की वजह से अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस खो चुका था, लिटरली लोगों से बात करने तक डरता था, वो आज ना जाने सौ से ज़्यादा पेशेंट से डील करता है और हज़ारों बच्चों को गाइड करता है। नमस्कार दोस्तों, I am Debankur Chakraborty, currently a final year MBBS student at RG Kar Medical College, Kolkata. I am also a biology educator at an offline institute. शुरुआत से मैं एक एवरेज स्टूडेंट था और कह सकते हो एक बिलो एवरेज स्टूडेंट। मेरे अराउंड 55 से लेके 60 परसेंट में मार्क्स आते थे। अब इसके पीछे एक कहानी है। बचपन में मुझे एक प्रॉब्लम था, एक स्पीच रिलेटेड डिसऑर्डर, जिसे हम कहते हैं stammering या stuttering. अब इसमें क्या होता है, आप कुछ बोलना चाहते हो बट आपका जो स्पीच है वो अटक जाता है। मतलब आप पूरी तरीके से समझ सकते हो चीज़ को, बट वो आपके मुंह से बाहर नहीं आता शब्द। तो इसके वजह से मेरे स्कूल के इनिशियल डेज़ में मुझे बहुत सेल्फ कॉन्फिडेंस का लैक हुआ था। मैं ऐसा बच्चा था कि क्लास में एकदम कॉर्नर में रहता था, ज़्यादा दोस्त नहीं थे, ज़्यादातर टीचर स्टूडेंट्स मुझको नहीं जानते थे। मैं अकेले जाता था स्कूल में, टिफ़िन खाता था, वापस आ जाता था। अब ये इतना ज़्यादा बढ़ गया कि मैं एलोक्यूशन क्लासेस, रीडिंग क्लासेस को बंक करने लगा। इवन कि जो टीचर्स के साथ एक इंटरेक्शन होता है डेली, दैट्स ड्यूरिंग अटेंडेंस। अब अटेंडेंस के टाइम में भी मुझे अपना नाम बताने में प्रॉब्लम होता था। लाइक टीचर कॉल करता था debankur Chakraborty, मुझे बोलना था प्रेजेंट मैम। अब वो बोलने के लिए भी मैं अटक जाता था। ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा एम्बेरसिंग था और इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ा मेरे स्टडीज़ पे।
तो क्लास एट तक मेरा ऐसा ही चलता गया, स्टडीज़ में मार्क्स कभी भी अच्छे नहीं आए, but throughout this time mummy papa ने काफ़ी ज़्यादा साथ दिया मेरा। अब जैसे जैसे मेरा स्टैमरिंग रिकवर हुआ, मेरा मार्क्स इंक्रीज़ होता गया। लाइक क्लास टेन तक मैं अपने स्कूल में टॉप फोर तक पहुंच गया था। मेरे पास दो ऑप्शंस थे, साइंस स्ट्रीम या कॉमर्स स्ट्रीम। अब मेरी माँ हमेशा से चाहती थी कि मैं एक डॉक्टर बनूं। मेरे फैमिली में तीन चार डॉक्टर है। अब उनके लाइफस्टाइल से, उनके काम करने के तरीके से मैं काफ़ी प्रभावित होता था। उसी को लेके मेरा एक थॉट प्रोसेस डेवलप हुआ कि हाँ, मुझे मेडिकल लाइन परस्यू करना है। तो मैं साइंस स्ट्रीम में एडमिशन लिया, बट तब तक एज सच मुझे पता नहीं था कि नीट का प्रॉपर स्ट्रेटजी कैसा होता है, नीट के लिए एग्जैक्टली कैसे प्रिपेयर करना होता है। अब मेरा एक बैकग्राउंड मैं आप लोगों को बता दूं, तो मैं एक विलेज से आता हूँ, that's in the outskirts of Kolkata in the Hooghly district. There is a village called Nabagram. अब वहाँ पे जैसे बड़े बड़े कोचिंग इंस्टीट्यूट अवेलेबल नहीं है, तो मैं जो नॉर्मल प्राइवेट ट्यूटर्स होते हैं जो थर्टी फोर्टी लोग के बैच में पढ़ाते हैं, उसमें एनरोल हो गया। और एज सच नीट के लिए कुछ भी प्रिपेयर नहीं किया। जो प्रिपरेशन करता था that was only for boards, और उसके साथ साथ इधर उधर का कुछ एमसीक्यू लगा लेता था। अब क्लास इलेवेंथ का जो वास्ट syllabus होता है उसको मैनेज करने में मुझे पहले छः महीने का टाइम लग गया। उसके बाद मैं सिंपली जो स्कूल में पढ़ाया जाता था उसी पे फोकस किया, क्योंकि मुझे डर था कि क्लास ट्वेल्व का बोर्ड भी ख़राब ना हो जाए। और मैं जो प्राइवेट ट्यूशन में पढ़ता था उन लोगों ने भी मतलब इतना ज़्यादा मुझको पुश नहीं किया कि हाँ तुम अभी से कॉम्पिटिटिव का स्टार्ट कर दो। दे वर लाइक कि पहले बोर्ड को सिक्योर करो, उसके बाद तुम कॉम्पिटिटिव का सोचना। तो I feel अभी कि ये एक चीज़ जो मैंने वो उस टाइम पे मिस्टेक किया था। मैं अपना प्रिपरेशन अकॉर्डिंगली करता गया और जो इन बैचेस थे इनमें मैं मोस्टली टॉप पे रहता था। तो टीचर्स को भी लगने लगा यार ये तो अच्छा करता है, ये भी नीट क्रैक कर लेगा, नीट निकाल लेगा। तो that was a sort of over confidence. तो इस ओवर कॉन्फिडेंस के साथ मैं नीट अटेम्प्ट करने गया फर्स्ट टाइम। ना ही मैंने एन सी ई आर टी का एक पन्ना भी पढ़ा था, ना ही मैंने कोई प्रीवियस ईयर अच्छे से लगाया था, ना ही मैं रेगुलर मॉक्स दिया था। इधर उधर से एमसीक्यू मिल गए, इंटरनेट से पीडीएफ डाउनलोड कर दिया। तो ऐसे करके एक प्रिपरेशन लेके मैं गया अपना पहला अटेम्प्ट देने। और अनफॉर्चुनेटली मेरा उस साल नहीं हुआ। My score was 418, which was 100 marks behind the cut off. अब जैसे रिजल्ट आया, मतलब मेरा कॉन्फिडेंस यहाँ पे था, रिजल्ट आने के बाद एकदम नीचे। I was completely shattered. मेरे जो बाकी दोस्त थे उनका एडमिशन हो गया था अच्छे अच्छे कॉलेजेस में, कईयों का आई आई टीज़, एन आई टीज़, और वो स्टेटस देते थे कॉलेज जाने के बाद फर्स्ट डे। और मुझे यार काफ़ी ज़्यादा डीमोटिवेटिंग लगा।
तो मैंने मम्मी पापा से बात किया कि अभी क्या करना चाहिए। उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि तुम एक साल का ड्रॉप ले सकते हो, क्योंकि आगे चल के एक साल मायने नहीं रखेगा, तुम जब एक जगह पे पहुंच जाओगे this one year will not matter. और साथ साथ मेरे जो मैथ्स का ट्यूटर था Tarun sir, he also guided me in this. तो सर मुझे पहले से ही मोटिवेट करते थे कि मेडिकल लाइन में जाने के लिए, हालांकि वो मैथ्स के टीचर थे बट फिर भी he was kind of mentor. तो उन्होंने भी काफ़ी ज़्यादा इनकरेज किया कि तुम एक साल ड्रॉप लेके देखो, और अगर ड्रॉप ले रहे हो तो किसी अच्छे कोचिंग में आप एनरोल हो जाओ। तो next day I was in a big coaching institute of the city और काउंसलर uh, के साथ हमारा बात हो रहा था रिगार्डिंग एडमिशन, और उन्होंने बताया कि एक साल का जो फीस है दैट्स 1.5 लैक्स। अब coming from a middle class family 1.5 lakhs is a big thing. This was a big turning point कि मुझे पता है कि उस 1.5 लाख का तभी क्या वैल्यू था, और पापा ने मेरे ऊपर ये ट्रस्ट किया। सो नेक्स्ट डे से मैंने स्टार्ट किया अपना प्रिपरेशन। जैसे कि मैंने बताया, मैं एक विलेज में रहता था, that was in the outskirts of Kolkata, और वहाँ से मुझे 4 घंटे का टाइम लगता था डेली अप एंड डाउन, जो मेरा कोचिंग इंस्टीट्यूट था वहाँ से। तो इस बीच 4 घंटे का टाइम अभी वेस्ट तो नहीं कर सकते ड्रॉप ईयर में, तो इस टाइम में चीज़ों को रिवाइज़ करता था। जैसे कि लास्ट डे मैंने एमसीक्यू लगाए, उसके जो मिस्टेक्स उनको मैं रिवाइज़ करता था। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्पेसिफिकली कोचिंग में स्टार्ट होना था जनवरी फरवरी में, बट मेरा दिसंबर तक इनऑर्गेनिक ख़त्म हो चुका था। मैं और मेरे कुछ दोस्त जो एक साथ ट्रैवल करते थे, बस में ट्रेन में इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री रिवाइज़ करते थे। मैं एक दिन एक चैप्टर पढ़ के आया, वो एक दूसरे दिन पढ़ के आया, तो एक साथ हमारा रिवीजन हो जाता था। प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले मैं अपने मिस्टेक्स को नोट डाउन किया कि क्यों इस साल मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ है। तो उन मिस्टेक्स को नोट डाउन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ड्रॉप ईयर में मेरे कुछ अच्छे दोस्त बने थे जिनके साथ मैं प्रिपरेशन किया, और हम 3 दोस्त के ग्रुप थे और आज तीनों ही मेडिकल कॉलेजेस में हैं। तो मैंने कुछ स्ट्रेटजीज बनाए थे, लाइक बायोलॉजी के लिए मैं कोचिंग मॉड्यूल्स को हाथ भी नहीं लगाऊंगा, I will just follow NCERT biology. अब जैसे कि तुम लोगों को पता है कि एनसीईआरटी को NEET aspirants के लिए बाइबल माना जाता है, तो एनसीईआरटी का हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी को जब तुम बार बार पढ़ोगे तब तुमको रियलाइज़ होगा कि हाँ इसमें कुछ और पॉइंट्स है, कुछ और क्वेश्चंस भी इनसे बन सकते हैं। तो एनसीईआरटी बायो को मैंने एटलीस्ट 20 से 25 टाइम्स पढ़ा था नीट एग्जाम अटेम्प्ट करने से पहले। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एमसीक्यूज जो कोचिंग में दिया जाता था, बायो के लिए इतना मैं करता था और ट्राई करता था कि डेली कुछ ना कुछ मैं बायो का करूँ, एनसीईआरटी रीडिंग करूँ या एमसीक्यूज लगाऊँ, डेली बायो को मैं रखता था। इसके बाद आता है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री में एज सच मैंने कोई बुक परचेज नहीं किया था। फिजिकल केमिस्ट्री के लिए जो मेरा मॉड्यूल्स था, मॉड्यूल्स के जो कॉन्सेप्ट थे, सर के जो नोट्स थे, उससे मेरा कॉन्सेप्ट बिल्डअप हो जाता था।
उसके बाद मैं प्रीवियस ईयर करता था। अब प्रीवियस ईयर करने का फ़ायदा क्या है, inorganic chemistry is like thirty three percent, one third. अब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करने से तुमको पता चल जाता है कि कौन से कौन से टाइप ऑफ सवाल आएंगे, तुम उन टाइप्स को मिस नहीं कर सकते हो। तो उसके बाद मैं फिर से एक बार कॉन्सेप्ट को पढ़ता था, फिर एमसीक्यू लगाने बैठता था। ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के लिए नीट एग्जाम में ऑर्गेनिक जो नेम रिएक्शंस होते हैं काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उनके इंटरमीडिएट स्टेट्स, उनके प्रोडक्ट्स, कैटलिस्ट सब एनसीईआरटी से ही आता है। तो नेम रिएक्शंस मैंने सिर्फ एनसीईआरटी का फॉलो किया और उसके अकॉर्डिंग मैंने क्वेश्चंस लगाए। Inorganic chemistry I think is just like NCERT biology. जो इनऑर्गेनिक पार्ट है एनसीईआरटी में, मैं उसको लाइन बाय लाइन पढ़ता था। खास करके जो एक्सेप्शंस है उनको मैं अलग से फ्लैश कार्ड्स में लिख के रखता था ताकि मैं उसको बारी बारी से रिवाइज कर सकूं। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को लेके ज़्यादा एमसीक्यूज ऐसा ज़रूरी नहीं है, बट ध्यान रहे कि ज़्यादा पॉइंटर्स मिस ना हो। इसके बाद आता है फिजिक्स, जो आई थिंक सबसे डिफिकल्ट पार्ट होता है NEET aspirants के लिए। फिजिक्स का कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आधे से ज़्यादा चीज़ तो कॉन्सेप्ट में है। काफ़ी लोग कॉन्सेप्ट पे फोकस नहीं करते, डायरेक्टली एमसीक्यू करने जाते हैं। तो मैंने इस टाइम क्या किया था, मैंने देखा था कि बोर्ड में, जैसे कि एक चैप्टर है प्रोजेक्टाइल मोशन, जब मैं बोर्ड का प्रिपरेशन करता था तो मुझे कोई प्रोजेक्टाइल का सम दे दो, I will always approach in like height का फॉर्मूला, टाइम का फॉर्मूला, रेंज का फॉर्मूला। मैं सिर्फ ये तीन फॉर्मूला लगाऊंगा और उस सम को करने की कोशिश करूंगा। बट जब मैं नीट का कोचिंग लिया स्पेसिफिकली, तब मेरा थॉट प्रोसेस पूरा बदल गया। मैं क्वेश्चन को पहले कंपोनेंट में डिवाइड करता था, मैं फॉर्मूला यूज़ ही नहीं करता था। और तुम जब कॉन्सेप्ट अच्छी तरीके से समझ जाओगे ना, तुमको फॉर्मूला रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तुम एक प्रोजेक्टाइल मोशन है उसको कंपोनेंट में डिवाइड करोगे, अपने आप चीज़ बाहर निकल के आ जाएगा। तो ये मेरा एक थॉट प्रोसेस का चेंज था जो मैंने एमसीक्यू सॉल्विंग में अप्लाई किया था। और कॉन्सेप्ट्स के रिगार्डिंग मैं कोई एज सच बुक फॉलो नहीं करता था। जो मेरे कोचिंग के सर थे काफ़ी अच्छा पढ़ाते थे, उनका नोट्स में बार बार रिवाइज करता था। इंपॉर्टेंट सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स जो क्लास में करवाए जाते थे उनको मैं अच्छी तरीके से बार बार करता था। और उसके बाद मैं डायरेक्टली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और मॉड्यूल्स के एमसीक्यू लगवा देता था। अब इसमें एक चीज़ था कि जो एमसीक्यू मैं आज गलत करता हूँ, तीन महीने बाद अगर मुझको फिर से दिया जाए तो मैं शायद उसको फिर से गलत करूँ। तो मटेरियल्स पे तुमको स्टिक करना है, ये नहीं कि बहुत सारा मटेरियल्स तुम यूज़ कर लो। एक मटेरियल पे स्टिक करो, उसको ख़त्म कर लो, फिर से तीन महीने बाद उसको उठा के देखो, वही सम तुमसे फिर गलत होगा, उसको बार बार रिवाइज करो। अब जितनी बार तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को लगाओगे उतना ही तुम्हारा सिलेक्शन का चांस इंक्रीज कर जाएगा। और मेरे लिए ये काफ़ी अच्छी तरीके से काम किया। ऐसा तो आपको सभी कहते हैं कि नीट के रिगार्डिंग क्या कुछ पढ़ना है, बट क्या नहीं पढ़ना है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बायोलॉजी में सबसे बड़ा प्रॉब्लम यही है कि स्टूडेंट्स जो ज़रूरत है उससे ज़्यादा पढ़ लेते हैं।
मैं एज अ एडुकेटर स्टूडेंट्स को हमेशा बोलता हूँ कि सिर्फ एनसीईआरटी बायोलॉजी पे फोकस करो। NCERT biology is the bible, उससे बाहर कुछ नहीं आता। तुम लास्ट पाँच साल का क्वेश्चन पेपर उठा के देख लो, सारे क्वेश्चंस एनसीईआरटी बायोलॉजी से ही हुए। अब इस टाइम जो मेन गलती स्टूडेंट्स करते हैं, कोई एक क्वेश्चन उनको मिल गया कि आज से सात आठ साल पहले आया था बाहर से, एनसीईआरटी के बाहर से, तो उस क्वेश्चन को लेके उस टॉपिक के बारे में सब कुछ पढ़ लेते हैं। अब नॉलेज तो बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, बट हम लोगों को उतना पढ़ना है जो एक्चुअली में ज़रूरत है और जिससे एमसीक्यू आने का एक डिसेंट चांस है। अब जैसे कि जो क्वेश्चन बाहर से आए थे आज से सात आठ साल पहले, तो अगर अच्छे से देखो तो मेथड ऑफ एलिमिनेशन से भी वो क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। उसके लिए एज सच तुमको टॉपिक में कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होने का ज़रूरत नहीं है। जो एनसीईआरटी में है तुम सिर्फ उसी के ऊपर फोकस करो। मैंने देखा है कई बच्चे ऐसे होते हैं like they follow books like Trueman's biology, modern ABC, जो बड़े बड़े किताब है जो बोर्ड के लिए as a suggestion book use होता है, उसका नीट में कोई काम नहीं है, ना ही कोई सवाल उससे आएगा और उस बुक को तुम बार बार रिवाइज भी नहीं कर सकते हो। एनसीईआरटी बायोलॉजी इलेवन और ट्वेल्व मिला के इतना थिकनेस होता है, उसको तुम बीस से पच्चीस बार रिवाइज कर सकते हो नीट एग्जाम से पहले। तो मेरा प्रिपरेशन अच्छा चल रहा था, मॉक टेस्ट में मेरे अराउंड सिक्स हंड्रेड सिक्स ट्वेंटी का एवरेज था। उसके बाद वो हो गया जिसको नहीं होना था। दो महीने बचे थे प्रिपरेशन के और it was the Covid lockdown. अब लॉकडाउन में सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट बंद, लास्ट के दो महीने जो सबसे इम्पोर्टेंट होता है, जिसमें मेन जो रिवीजन पार्ट होता है वो पूरा बंद था और everything was converted to online. अब जैसे जो लोग इस टाइम पे फेस किए वो लोग समझेंगे कि एक सॉर्ट ऑफ मेंटल ब्रेकडाउन हो गया था कि तुम प्रिपरेशन किए जा रहे हो बट कोई मतलब श्योरिटी नहीं है कि एग्ज़ाम कब होगा। तुम प्रिपरेशन करते हो एक डेट को पकड़ के, कुछ दिन बाद वो डेट पोस्टपोन हो जाता है। तो इस टाइप ऑफ काफ़ी कंट्रोवर्सी उस टाइम पे हुआ था। फाइनली सितंबर का एक डेट डिसाइड हुआ बाय द गवर्नमेंट कि उस दिन नीट एग्ज़ाम होगा। अब जैसे कि मेरा पहले अटेम्प्ट नहीं हुआ था, इस टाइम में काफ़ी ज़्यादा एक डर था, एक नर्वसनेस था कि कैसा जाएगा एग्ज़ाम। तो एग्ज़ाम के एक दिन पहले जो प्रीवियस डे होता है उसमें मैंने कुछ भी नया नहीं पढ़ा, कोई भी नया टॉपिक नहीं उठाया। जो मिस्टेक कॉपी मैंने लिखा था उसको रिवाइज़ किया और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को अच्छे से रिवाइज़ किया। कोई भी नया एमसीक्यू सॉल्व नहीं किया, कुछ भी सजेशन नहीं लिया, सिर्फ रिविजन किया और रात के दस बजे सो गया। अब ऑब्वियसली नेक्स्ट डे जब एग्ज़ाम होता है आपको नींद नहीं आता है, तो मेरा भी कुछ ऐसा था। बट नेक्स्ट डे जब मैं उठा uh, मैं कॉन्फिडेंट फील कर रहा था।
किसी से बात नहीं किया ज़्यादा, अपने आप में फोकस रहा। और मेरा जो सेंटर था वो पंद्रह मिनट के दूरी पे था मेरे घर से, तो मैं पहुंच गया एग्ज़ाम सेंटर, अपने आप को काम रखा, कंपोज रखा और एग्ज़ाम देने बैठा। जब मैं एग्ज़ाम दे रहा था मुझे पता चल गया था कि हाँ इस साल मार्क्स मेरे अच्छे आएंगे और प्रीवियस ईयर से तो बेटर आएंगे। तो आ, मेरा जो नीट का एग्ज़ाम था वो दो घंटा पंद्रह मिनट में ख़त्म हो चुका था और मैं बहुत कॉन्फिडेंट फील कर रहा था कि हाँ इस साल मेरा सिलेक्शन हो जाएगा और I was expecting somewhere around six fifty six sixty. जब मैं घर आया, आंसर की चेक किया, तब देखा कि मैंने कुछ सिली मिस्टेक्स कमिट किए हैं और मेरा स्कोर आ रहा है सिक्स ट्वेंटी फाइव। बट मैं फिर भी खुश था क्योंकि इस स्कोर से कोई अच्छा कॉलेज मुझे मिल जाता through state quota West Bengal. अब जब काउंसलिंग हुआ तब मेरा एडमिशन हो गया in one of the top colleges of West Bengal. और देखो देखते देखते अभी चार साल हो चुके हैं, मैं फाइनल ईयर स्टूडेंट हूँ अभी। और नीट एस्पिरेंट से मेरा यही सजेशन है कि कंसिस्टेंसी इज़ द थिंग. जब भी तुम प्रिपरेशन करो कंसिस्टेंट रहो। ऐसा नहीं कि कुछ महीने तुमने अच्छा प्रिपरेशन कर लिया, मोटिवेट हो गए, फिर डिमोटिवेट हो गए, पढ़ाई छोड़ दिया। एक कोटेशन जो मेरे ड्रॉप ईयर में बहुत अच्छी तरीके से मेरे लिए काम किया था, that was tough times don't last but tough people do. तो इसको मैंने फॉलो किया था और जो नीट एस्पिरेंट्स है इससे इंस्पिरेशन ले सकते हो। मैं शुक्रगुजार हूँ josh talk neet को मुझे ये प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करने के लिए जहाँ पे मैं अपनी स्टोरी ऑडियंस के साथ शेयर कर पाया और आई होप इस स्टोरी से काफ़ी लोग कॉन्फिडेंस गेन कर पाएंगे और आगे चल के लाइफ में इंस्पिरेशन भी ले पाएंगे। Thank you.
Hello aspirants, हम में से बहुतों का सपना है नीट एग्जाम क्लियर करके देश के टॉप मोस्ट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना और डॉक्टर बनना। लेकिन ये जर्नी बहुत मुश्किल है और हो सकता है कि हमारे मन में ये दो क्वेश्चंस हैं। तो पहला सवाल कि हम कोचिंग कहाँ से लें और दूसरा सवाल कि अगर हम किसी कोचिंग में एडमिशन लें तो हमारी फीस पर हमारी कुछ बचत हो पाए। और इसलिए बहुत नीट aspirants ने जोश से रिक्वेस्ट किया कि क्या josh talks aspirants को हेल्प कर सकता है उनकी इस जर्नी में। तो एक कोचिंग और मान गई है, मोशन क्लासेस। वैसे ये नाम तो आपने पहले सुना ही होगा क्योंकि एनवी सर को किसी इंट्रोडक्शन की जरूरत है ही नहीं। तो मोशन क्लासेस अब हमें कांटेक्ट करेंगी और हमारे क्वेश्चंस को आंसर करने में हेल्प करेंगी। हम घर बैठे मोशन से अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं और हाँ, हम यहाँ एडमिशन भी ले सकते हैं। ये बहुत वैल्यूएबल हेल्प होगी उन सारे ही aspirants के लिए जिन्हें काफी डाउट है कि कौन से कोर्स में एडमिशन्स लेकर मेरी नीट की जर्नी को आसान बनाया जा सके।
तो अगर आप नीट के लिए कोचिंग लेने में इंटरेस्टेड हैं तो नीचे एक फॉर्म दिया गया है जहां हम अपना नाम और नंबर शेयर कर सकते हैं और josh talks आपका कॉन्टैक्ट नंबर इंस्टीट्यूट के साथ शेयर करेगा। तो कोचिंग अब आपको खुद कांटेक्ट करेंगी और josh talks ये भी कोशिश करेगा कि दूसरे इंस्टीट्यूट्स भी हमें रीच आउट करें और अपने कोर्सेज की सारी डिटेल्स और एडमिशन लेने पर कुछ डिस्काउंट हमें दे पाएं। तो अब जोश के स्टूडेंट्स घर बैठे फोन पर गाइडेंस और इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और एडमिशन भी। Best of luck to all aspirants. जोश हमेशा हमारे साथ खड़ा है। जय हिंद।